एक दिन की बात है, बाजू चील अपने बेटे के साथ पक्षियों के हरे भरे जंगल में घुस आती है।
बेटा, ये जंगल तो बहुत ही अच्छा है, पर जल्दी से मैं इस पेड़ पर अपना घर बना लेती हूँ। हाँ मम्मा, आप जल्दी से हमारा घर बना दो ताकि मैं घर में आराम से सो तो सकूँ। दूसरे जंगल से इस जंगल में आते आते मैं तो बुरी तरह थक गया। हाँ हाँ मेरे बेटे, मैं बस घर बनाने के लिए लकड़ियाँ लेकर आती हूँ।
थोड़ी देर के बाद बाजू चील उस पेड़ पर लकड़ियों से अपना घर तैयार करने लगती है। पर यह सब कुछ पेड़ के पीछे छुपा कालू कौवा देख रहा था। वे फौरन पक्षियों के पास जाता है और आकर जल्दी जल्दी सब पक्षियों को जमा कर लेता है।
क्या बात है कालू कौवे, क्या हो गया? तुम इतने क्यों परेशान हो? हाँ हाँ कालू कौवे, क्या हो गया? तुम मुझे बीज खाने से उठाकर क्यों ले आए? पक्षियों, बहुत बुरा हो गया। हमारे जंगल में कोई भी खतरा नहीं था, परंतु मैं अभी खुद देख कर आ रहा हूँ। हमारे जंगल में एक चील आ गई है और तो और वे अपना घर भी बना रही है। क्या चील हमारे जंगल में आ गई और वो अपना घर भी बना रही है? हाय रे, चील हमारे जंगल में क्यों आ गई? अब तो वो चुन चुन कर हम सबके बच्चों को खा जाएगी। अरे नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। चलो पक्षियों, चील के पास चलते हैं और उसे इस जंगल से जाने का कहते हैं। हाँ हाँ चलो चलो, जल्दी चलो मेरे साथ।
कालू कौवा उन सब पक्षियों को लेकर उस चील के पास चला जाता है। दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है।
पक्षियों, क्या बात है, तुम सब मेरे पास? चील बहन, तुम अभी के अभी यहाँ से चली जाओ, हम तुम्हें अपने मासूम बच्चों को खाने नहीं देंगे। हाँ चील, तुम हमारे लिए खतरा हो, चली जाओ यहाँ से। अरे अरे पक्षियों, तुम सब परेशान ना हो, मैं जिंदा पक्षियों का मांस नहीं खाती, मैंने तो हमेशा ही मुर्दा पक्षियों का ही मांस खाया है। हम कैसे मान लें, कैसे कर लें तुम पर भरोसा? तुम चीलों का क्या भरोसा, क्या पता झूठ बोल रही हो। तो ठीक है फिर, मैं अपने बेटे की कसम खाकर बोलती हूँ, मैं तुम में से किसी पक्षी को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुँचाऊंगी। हम्म, मुझे लगता है पक्षियों, इस चील ने इतनी बड़ी कसम खा ली है तो हमें इस पर भरोसा करना चाहिए, क्योंकि कोई माँ कभी अपने बेटे की कसम नहीं तोड़ सकती। हाँ हाँ पक्षियों, मुझ पर यकीन करो, मैं तुम में से किसी पक्षी को कभी परेशान नहीं करूंगी। देखो, ये चील मुझे बाकी चीलों की तरह बुरी नहीं लग रही। चलो पक्षियों, कोई खतरे वाली बात नहीं है।
मीनू चिड़िया सारे पक्षियों को लेकर वापस चली जाती है।
मीनू चिड़िया, ये तुमने क्या किया? उस चील पर क्यों भरोसा किया तुमने? कालू कौवे, तुमने देखा नहीं क्या? उसने अपने मासूम बच्चे की कसम खाई थी। देखना, वे कसम कभी नहीं तोड़ेगी। मैं तो जा रही हूँ अपने घर। पक्षियों, तुम सब भी अपने अपने घर चले जाओ।
फिर मीनू चिड़िया वहाँ से चली जाती है।
ये मीनू चिड़िया तो पागल हो गई है, जो उस चील पर भरोसा कर बैठी। हाँ पक्षियों, मुझे लगता है उस चील ने हमें अपना शिकार बनाने के लिए हमसे झूठी कसम खाई है। अरे भाई, मीनू चिड़िया को छोड़ो। पक्षियों, मैंने सोच लिया है, जब बाजू चील घर में नहीं होगी तो मैं बाजू चील के घर को आग लगा दूँगा। देखना, बाजू चील खुद ब खुद इस जंगल को छोड़कर चली जाएगी।
दूसरे दिन बाजू चील अपने बेटे को लेकर जंगल की सैर कराने ले जाती है कि पीछे से कालू कौवा आकर बाजू चील के पूरे घर को आग लगा देता है और फिर फौरन वहाँ से चला जाता है। कुछ देर बाद बाजू चील अपने बेटे के साथ वहाँ पर आती है।
मेरा घर मेरा घर कैसे जल गया? कितनी मेहनत से बनाया था मैंने अपना घर। मम्मा, हमारा तो पूरा घर जलकर राख हो गया, अब हम कहाँ रहेंगे? बेटा, लगता है बारिशें होने वाली हैं। पूरे आसमान पर काले काले बादल छा गए।
बाजू चील मदद मांगने कालू कौवे के घर पर आती है।
मेरा पूरा घर जल गया कौवे, और थोड़ी देर में बारिशें भी होने वाली हैं। मैं कहाँ जाऊँगी? बस आज की रात मुझे अपने घर में रख लो। चलो चलो निकलो यहाँ से। चीलों को तो मैं अपने घर में रखता ही नहीं, क्या पता कब हमला कर दें।
फिर बाजू चील बाकी के और पक्षियों के घरों में जाकर भी उनसे मदद मांगती है, पर कोई भी पक्षी बाजू चील को अपने घर में रखने को तैयार ना था।
चील बहन, अंदर आ जाओ, बारिशें होने ही वाली हैं। मुझे तुम पर पूरा भरोसा है कि तुम अपनी कसम कभी नहीं तोड़ोगी।
मीनू चिड़िया बाजू चील और उसके बेटे को अपने घर में बुलाती है और उन दोनों को आज की रात अपने घर में ही जगह दे देती है। थोड़ी देर में ये बात हवा की तरह सब पक्षियों तक पहुंच जाती है। सब पक्षी तो बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं।
चलो पक्षियों, मीनू चिड़िया तो हमें मरवा कर ही छोड़ेगी। आज तो उस मीनू चिड़िया की खैर नहीं।
सारे पक्षी गुस्से में डंडा लिए मीनू चिड़िया के घर के पास आ जाते हैं।
ओए मीनू चिड़िया, अगर तुमने उस चील को अपने घर से बाहर ना निकाला तो इस डंडे से मार मार कर तुम्हारा पूरा घर तोड़ देंगे। हाँ मीनू चिड़िया, हमने आग लगाकर चील का पूरा घर जला दिया ताकि चील हमारे जंगल से चली जाए, पर तुमने तो उसे अपने घर में जगह दे दी। चलो अभी के अभी निकालो उसे घर से।
पक्षियों, बाजू चील मेरे घर में मेहमान है और मैं अपने मेहमान को कभी घर से नहीं निकालती। तो ठीक है पक्षियों, डंडे से मार मार कर मीनू चिड़िया का पूरा घर तोड़ डालो।
वे सब पक्षी हमला करने ही वाले थे कि तभी बाजू चील और उसका बेटा घर से बाहर आ जाते हैं। और ये क्या, वे दोनों तो अचानक से एक परी में बदल जाते हैं।
मैं चील नहीं बल्कि एक सुंदर परी हूँ। मैं इस जंगल में अच्छे और रहमदिल पक्षियों की मदद करने आई थी और मैंने देख लिया तुम में से कोई भी रहमदिल पक्षी नहीं है। मीनू चिड़िया, तुमने तो मेरा दिल खुश कर दिया। वाकई में तुम एक रहमदिल पक्षी हो।
तभी वे परी अपने जादू से मीनू चिड़िया को एक सोने का संदूक देती है। वे सोने से भरा संदूक मीनू चिड़िया की अच्छाई और रहमदिली का तोहफा था। ये सब देखकर वे सब पक्षी तो बहुत ज़्यादा जलते हैं। दोस्तों, अगर कहानी पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
बच्चों, हो गई आप सबकी एग्जाम की तैयारियां? हाँ हाँ मीनू टीचर, मेरी तो पूरी तैयारी हो गई, मैंने सब याद कर लिया।
हाँ, मेरी भी पूरी तैयारी हो गई।
हम्म, बहुत बढ़िया। और राजू कौवे तुम्हें याद रहे, इस बार मैं एग्जाम में तुम्हें बिल्कुल भी चीटिंग करने नहीं दूंगी। मीनू टीचर, आप बेफिक्र हो जाएं, मैंने भी एग्जाम की पूरी तैयारी कर ली है। ठीक है बच्चों, चलो अब सब अपने अपने घर चले जाओ।
छुट्टी हो गई थी, सब बच्चे अपने अपने घरों को चले जाते हैं, पर राजू कौवा बहुत ज़्यादा ही परेशान था।
मैंने तो मीनू टीचर से झूठ मूठ कह दिया कि मेरी पूरी तैयारी है एग्जाम की, पर मुझे तो कुछ नहीं आता। अब मैं क्या करूँगा? वे मीनू टीचर तो एग्जाम में चीटिंग करते हुए भी मुझे फौरन से पकड़ लेती हैं। राजू, क्या हो गया? कब से देख रही हूँ कि अपने आप से ही बातें किए जा रहे हो। नहीं नहीं तो मम्मा, कुछ नहीं हुआ। राजू, तुम्हें भूख लगी होगी ना? मैंने तुम्हारे लिए गरम गरम भोजन बनाकर तैयार रखा है। चलो जल्दी से हाथ मुंह धो लो, फिर मैं लगाती हूँ भोजन। नहीं मम्मा, मुझे अभी भूख नहीं लगी, मुझे तो अभी बहुत सारा पढ़ना है।
राजू कौवे की ये बात सुनकर रानी कौवी खुश हो जाती है। राजू कौवा पढ़ने की बहुत कोशिश करता है और काफ़ी देर तक किताबें लेकर बैठा रहता है, पर उसका तो पढ़ाई में मन ही नहीं लग रहा था।
ना राजू कौवे ना, तू पढ़ने लिखने वाला बच्चा नहीं है, पर मुझे तो किसी भी तरह इस बार एग्जाम में पास होना है। मैं क्या करूं ऐसा? बस अगर किसी तरह मीनू टीचर की जगह कोई और टीचर एग्जाम लेने आ जाए तो तो मैं आराम से चीटिंग कर सकता हूँ।
राजू कौवा काफ़ी देर तक यही सब सोचता रहता है। दूसरी तरफ मीनू चिड़िया भी अपने बेटे को खूब पढ़ाई करने का बोल रही थी।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है।
मानो मैं तुम्हारी मम्मा तो हूँ, पर एग्ज़ाम में मुझे अपनी मम्मा ना समझना, इसीलिए अच्छे से पढ़ाई करो। मुझे तुम्हारे नंबर बहुत अच्छे चाहिए। अरे मम्मा, मेरी बहुत अच्छी तैयारी है, आप बेफिक्र हो जाओ।
सभी माता पिता अपने अपने बच्चों को मन लगाकर पढ़ाई करने का समझा रहे थे।
अरे वाह, मिल गया उपाय। अब देखो मीनू टीचर, मैं किस तरह आपको एग्ज़ाम वाले दिन घर से बाहर ही आने नहीं दूँगा।
बस फिर क्या था, दो दिन गुजर जाते हैं। अगले दिन बच्चों का पेपर था, इसीलिए सब बच्चे जल्दी ही सो जाते हैं।
मम्मा, मैं बाहर जा रहा हूँ, थोड़ी देर में आता हूँ।
ऐसा बोलकर राजू कौवा घर से बाहर चला जाता है और वे उड़ता उड़ता पहाड़ों की तरफ़ बादलों के पास चला जाता है।
अरे नन्हे कौवे, सब खैर तो है ना? तुम यहाँ मेरे पास क्यों आए हो? बादल अंकल बादल अंकल, हम पक्षियों पर दया करो। हमारे जंगल में बारिशें न होने की वजह से सूखा पड़ गया है। पता है, जंगल के सारे नदी नाले पूरी तरह से सूख चुके हैं और फ़सलें भी नहीं लगती अब। परंतु अभी कुछ महीने पहले ही तो मैंने तुम्हारे जंगल में कितनी बारिशें की थी तो ऐसा कैसे हो सकता है? बस बादल अंकल, मुझे कुछ नहीं पता। कल आप लाजमी आकर हमारे जंगल में तेज बारिशें कर दें। हमें पानी की बहुत ज़रूरत है। अच्छा अच्छा बेटा, तुम रो मत, हम कल आ जाएँगे तुम्हारे जंगल में बारिशें करने।
बादलों का ये कहना सुनकर राजू कौवा खुशी खुशी अपने घर चला जाता है। अगले दिन सुबह सुबह आसमान पर काले काले बादल छा जाते हैं और जंगल में तेज हवाओं के साथ बारिशें शुरू हो जाती हैं।
बादल अंकल ने तो कमाल ही कर दिया। अब देखना, मीनू टीचर अपनी छोटी सी बेटी को अपने कमज़ोर से घर में अकेला छोड़कर कभी भी स्कूल नहीं आएँगी। अब कई और टीचर आएँगी एग्ज़ाम लेने और मैं उनसे छुप छुपा कर चीटिंग कर लूँगा आराम से।
राजू कौवा तो बिन मौसम के जंगल में बारिशें करवाकर बहुत ज़्यादा ही खुश था।
हाय रे, ये बिन मौसम की बारिशें कैसे शुरू हो गई? आज तो बच्चों का पेपर भी है, अब मैं स्कूल कैसे जाऊँगी? मम्मा मम्मा जल्दी लाओ नाश्ता, मुझे एग्ज़ाम देने स्कूल भी जाना है। क्या बात है राजू, बड़े खुश लग रहे हो। लगता है तुमने आज एग्ज़ाम की पूरी तैयारी कर ली है ना? हाँ बाबा, आपने ठीक कहा, मैंने एग्ज़ाम की पूरी तैयारी कर ली, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। शाबाश बेटा, मेरा तो बस यही सपना है कि तुम पढ़ लिख कर बहुत बड़े आदमी बन जाओ और हमारा बहुत नाम रोशन करो।
फिर रानी कौवी राजू कौवे को नाश्ता देती है। राजू कौवा जल्दी जल्दी नाश्ता करके अपने स्कूल के लिए निकल जाता है।
अरे भाई ये क्या, इतनी देर हो गई पर स्कूल में तो अभी तक कोई आया ही नहीं। जग्गू चाचा क्या बात है भाई, अभी तक सारे बच्चे और टीचर क्यों नहीं आए?
बेटा देख नहीं रहे कितनी तेज बारिशें हो रही हैं। इस बारिश की वजह से मीनू टीचर ने पेपर कैंसिल करवा दिया है। अब पेपर आज नहीं बल्कि कल होगा, इसीलिए कल आना तुम। ये सुनकर राजू कौवे के तो होश ही उड़ जाते हैं, क्योंकि राजू कौवे के सब किए पर पानी फिर गया था।
ये क्या कर दिया मीनू टीचर ने, अब मेरा क्या होगा?
राजू कौवा उदास परेशान होकर वापस अपने घर चला जाता है। बस फिर यूं ही अगला दिन भी आ जाता है। सारे नन्हे पक्षी एग्जाम देने स्कूल में आ जाते हैं।
चलो बच्चों जल्दी जल्दी पेपर करो और हाँ कोई चीटिंग ना करना, मैं सबको देख रही हूँ।
राजू कौवे का तो सारा प्लान उल्टा ही हो गया था। वे तो इस साल का भी पेपर खाली ही छोड़ देता है। कुछ दिन बाद सब बच्चों के रिजल्ट कार्ड आ जाते हैं, पर इस बार भी राजू कौवा बुरी तरह से फेल हो जाता है। ये देखकर रानी कौवी बहुत गुस्से में राजू कौवे को बहुत मारती है और इस तरह राजू कौवे को अपने ना पढ़ने की सजा मिलती है।
बच्चों, आज से ये कालू सर ही आप सबके नए टीचर हैं और यही आपको पढ़ाएंगे और आपसे एग्जाम भी लेंगे।
हम्म, आज से मैं कालू अंकल नहीं बल्कि आप सब बच्चे मुझे कालू सर बोलोगे।
कालू कौवा और रानी कौवी अभी कुछ दिन पहले ही जंगल में नए नए आए थे।
रानी, मुझे नौकरी मिल गई है स्कूल में बच्चों को पढ़ाने की। वे नकली डिग्री जो मैंने तुम्हारे भाई से बनवाई थी, वे देखो आज आ गई ना काम। देखा रानी, तुम्हारा ये जाहिल पति एक पढ़ा लिखा टीचर बन गया है। वो सब तो ठीक है, पर आपको तो कुछ आता ही नहीं है, तो आप बच्चों को क्या पढ़ाएंगे? मुझे पता था कि तुम यही पूछोगी, इसीलिए इसका भी उपाय है मेरे पास। मैं तो कहता हूँ रानी, तुम भी घर में बच्चों की ट्यूशन क्लास शुरू कर दो। पर मैं तो अनपढ़ हूँ कालू जी, मैं भला बच्चों को क्या पढ़ाऊंगी? देखो रानी, हम इस जंगल में क्या सोच कर आए थे कि हमें बहुत पैसे कमाना है और बहुत ज्यादा अमीर बनना है। तुम बस बच्चों को ट्यूशन के बहाने यहाँ घर पर बुलाकर टीवी दिखाना, बच्चे बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे। और एग्जाम में जो बच्चा भी हमारे ट्यूशन में पढ़ा होगा, मैं उसे बहुत अच्छे नंबर से पास कर दूंगा। अरे वाह मेरे टीचर पति, बढ़िया उपाय है, वाकई आप बहुत शातिर हो।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। रानी कौवी आज ही अपने घर के बाहर ट्यूशन क्लास का एक बोर्ड लगा देती है और वे कालू कौवा भी सब बच्चों को स्कूल में पढ़ा रहा था। वे कालू कौवा बस यही सोच रहा था,
अरे मेरा दिमाग तो बिल्कुल खलास है, मैं क्या पढ़ाऊंगा इन बच्चों को? बच्चों, आज मेरा पढ़ाने का मूड नहीं है, तुम सब खेल सकते हो।
वे बच्चे अभी छोटे थे। कालू कौवे की बात सुनकर वे सारे बच्चे खुश हो जाते हैं।
बच्चों, मेरी पत्नी रानी है ना, वो भी बच्चों को ट्यूशन क्लास पढ़ाती है। जो बच्चा भी मेरी पत्नी से ट्यूशन क्लास पढ़ेगा, वे देखना ज़रूर अच्छे नंबर से पास हो जाएगा। अगर आप सब बच्चे अच्छे नंबर से पास ना हुए तो रानी टीचर से पैसे वापस ले लेना अपने।
स्कूल खत्म होने पर वे सारे बच्चे वापस अपने अपने घर चले जाते हैं।
बाबा, वे कालू टीचर हैं ना, वो बहुत अच्छे हैं और उनकी पत्नी रानी टीचर भी बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती हैं। अच्छा चलो ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि हमारे जंगल में भी कोई पढ़े लिखे पक्षी आए। बाबा बाबा, आप मुझे रानी टीचर के पास स्कूल लगा दो ना, ताकि मैं भी अच्छे नंबर लेकर आऊँ।
अपने बेटे की बात सुनकर तोता फ़ौरन से मान जाता है और अपने बेटे को लेकर रानी कौवी के पास चला जाता है।
तुम बेफिक्र हो जाओ तोते, तुम्हारे बेटे को बहुत मेहनत से पढ़ाऊँगी मैं। देखना, तुम्हारा बेटा सबसे अच्छे नंबर लाएगा। चले ठीक है टीचर, ये ले आपकी फ़ीस।
फ़ीस देकर नन्हा तोता और तोता वहाँ से चले जाते हैं। नन्हे तोते को देखकर अब आहिस्ता आहिस्ता जंगल के और बच्चे भी रानी कौवी के पास ट्यूशन पढ़ने आते थे।
वाह वाह, ये बच्चे मुझे टीचर बोल रहे हैं तो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैं तो बिना पढ़े लिखे ही टीचर बन गई। <laughs>
अगले दिन सारे बच्चे रानी कौवी के पास अपने अपने बैग लेकर ट्यूशन पढ़ने आते हैं।
चलो बच्चों, मैंने आप सबके लिए टीवी लगा दिया है। सब मज़े से बैठकर टीवी देखो। पर रानी टीचर, हम तो यहाँ पढ़ने आए हैं ना तो हम टीवी क्यों देखें? बच्चों, मज़े करो मज़े करो। ये रानी टीचर का ट्यूशन है, यहाँ आप सबको बहुत मज़ा आएगा। पर हाँ याद रहे, ये टीवी वाली बात आप अपने मम्मा पापा या किसी को भी नहीं बताएँगे। पर कालू टीचर, अगर हम यहाँ पढ़ेंगे नहीं तो हम तो फेल हो जाएँगे। अरे भाई, तुम सबके एग्ज़ाम मैं लूँगा, तुम सब चिंता ही ना करो, तुम सबको बिना पढ़े ही मैं अच्छे नंबर से पास कर दूँगा।
कालू कौवे की ये बात सुनकर उन सब बच्चों की पढ़ाई की टेंशन दूर हो गई थी और वे सब बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे।
बच्चों, ये जो बिना पढ़े पास होने वाली बात है ना, ये आप किसी को मत बताना, वरना सब गड़बड़ हो जाएगी।
बच्चे रानी कौवे की बात मान जाते हैं और मज़े से टीवी देखने लगते हैं। अब तो हर रोज ही बच्चे रानी कौवी के ट्यूशन में आकर मज़े से टीवी देखते थे।
मम्मा, सारे बच्चे रानी टीचर के पास ट्यूशन पढ़ने जाते हैं, मुझे भी जाना है, मैं भी पढ़ूँगा ट्यूशन। बेटा, इसकी क्या ज़रूरत है, मैं तुम्हें घर में इतना तो अच्छा पढ़ाती हूँ, ट्यूशन जाकर क्या करोगे तुम?
फिर इस तरह कुछ महीने गुजर जाते हैं। अब बच्चों के एग्ज़ाम आ जाते हैं। रानी कौवी के ट्यूशन के सारे बच्चे अपना अपना पेपर खाली छोड़ देते हैं, क्योंकि उन्हें तो कुछ आता ही नहीं था। बस एक मानो चिड़ा ही था जो बहुत ही मेहनत से अपना पूरा पेपर लिख रहा था।
अब दो दिनों के बाद रिजल्ट की डेट आ जाती है। बच्चों का आज रिजल्ट आने वाला था।
नन्ही बुलबुल सबसे पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर नन्हा तोता, तीसरे नंबर पर कबूतर और मानो चिड़े, ये क्या किया तुमने? तुम तो एग्जाम में फेल हो गए हो।
ये सुनकर सारे बच्चे मानो चिड़े पर हंस रहे थे। बेचारा मानो चिड़ा रोते रोते अपने घर चला जाता है।
मम्मा, मैंने कहा था ना आपको कि मुझे रानी टीचर के पास ट्यूशन लगा दो। देखा आपने, सारे बच्चे अच्छे नंबर से पास हो गए और मैं फेल हो गया। हाय रे मानो, ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने तो तुम्हें बहुत अच्छा पढ़ाया था। बस मम्मा, मैंने आपको कह दिया है, मुझे रानी टीचर के पास ट्यूशन लगा दो, वरना मैं स्कूल ही नहीं जाऊंगा।
अपने बेटे की बात सुनकर मीनू चिड़िया मजबूर हो जाती है और उसकी बात मानकर उसे रानी कौवी के पास ले जाती है।
तुम चिंता ही ना करो मीनू चिड़िया, देखना अगले एग्जाम में तुम्हारा बेटा सबसे अच्छे नंबर लेकर आएगा।
ये सुनकर मीनू चिड़िया खुश होकर वहाँ से चली जाती है।
मानो चिड़े, सब बच्चों की तरह तुम भी टीवी देखो, जब एग्जाम आएंगे तो कालू टीचर तुम्हें बिना पढ़े ही पास कर देंगे। पर हाँ बेटा, ये बात अपनी मम्मा को बिल्कुल ना बताना, वरना तुम अगली बार भी फेल हो जाओगे।
ट्यूशन से वापस घर आकर मानो चिड़ा अपनी मम्मा को सारी बात बताता है।
हाय रे, इतना बड़ा फ्रॉड! वे दोनों कौवे तो जंगल के सब बच्चों के भविष्य से खेल रहे हैं। ऐसा नहीं हो सकता, मैं ऐसा होने नहीं दूंगी।
अब मीनू चिड़िया दोबारा से अपने मानो चिड़े को बहुत ही मेहनत से पढ़ाने लगी थी। छह महीने बाद अब एग्जाम दोबारा से करीब आ रहे थे। एक दिन मीनू चिड़िया प्रिंसिपल के पास उसे सारी बात बताने आती है।
अब तुम देखो मीनू चिड़िया कि मैं क्या करता हूँ।
अगले दिन वे सारे बच्चे एग्जाम देने आते हैं, पर इस बार भी सब बच्चे अपने पेपर खाली छोड़कर चले जाते हैं। बच्चों के जाते ही कालू कौवा बच्चों के अच्छे नंबरों के रिजल्ट बना रहा था।
चलो, सारे रिजल्ट बनाकर तैयार कर दिए, अब घर जाकर आराम करता हूँ।
बच्चों के रिजल्ट बनाकर कालू कौवा अपने घर चला जाता है। कालू कौवे के जाते ही जग्गू पक्षी आकर नया रिजल्ट बनाता है और सब बच्चों को उनकी मेहनत के मुताबिक नंबर देता है। रिजल्ट वाला दिन आ जाता है। आज तो सारे बच्चे फेल हो गए थे, बस मानो चिड़ा ही सबसे अच्छे नंबर लाया था।
हाय रे, ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने तो सारे बच्चों को अच्छे नंबरों से पास किया था, तो ये बच्चे फेल कैसे हो गए?
फेल होता देख वे सारे बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और गुस्से में आकर अपने मम्मा पापा को वे सारी बात बता देते हैं।
बाबा, ये रानी टीचर अपने ट्यूशन में हम बच्चों को पढ़ाने की जगह रोजाना टीवी दिखाती थी और ये कालू टीचर तो हमें बिना पढ़े ही पास कर देते थे।
क्या? कालू कौवे, ये क्या बोल रहे हैं बच्चे?
मैं तुम्हें अभी के अभी निकालता हूँ अपने स्कूल से। कालू कौवे, तुम तो टीचर के नाम पर कलंक हो।
भाई पक्षियों, इस कालू कौवे ने तो हमसे हर महीने मुफ़्त की फ़ीस ली और हमारे बच्चों के भविष्य के साथ भी खिलवाड़ किया। मैं तो कहती हूँ, इस कालू कौवे और इसकी पत्नी को मार मार कर जंगल से निकाल दो। अरे कालू जी, जान प्यारी है तो भागे यहाँ से, वरना ये पक्षी आज हमें छोड़ेंगे नहीं।
अपनी जान बचाकर कालू कौवा और रानी कौवी वे जंगल छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चले जाते हैं। अगर आप सबको ये कहानी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।